हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे आपकी इंग्लिश की बुक का चैप्टर नंबर सेवन जिसका नाम है गुड फूड। देखिए यहाँ पे आपकी आप थर्ड यूनिट शुरू हो चुकी है और ये है चैप्टर सेवन। तो चलिए इसको पढ़ते हैं। देखिए इसमें एक पिक्चर दे रखी है, ये फर्स्ट इस पिक्चर के बारे में देखते हैं कैसे क्या हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे ये अनाज उगाया जा रहा है, ठीक है। ये क्या कर रहा है, जो अनाज यहाँ पे निकाला है इसको ऐसे इकट्ठा करा है, फिर इसमें बोरियों में से भरा है, फिर बोरियों को यहाँ पे देखो ये लड़की सिल रही है, इसको सिलकर फिर इसमें ट्रक में इसको रखा गया है। मतलब पहले बोरी ऐसे उठाई फिर इस ट्रक में रखी है। नेक्स्ट नीचे वाली पिक्चर में देखिए, फिर ये जो ट्रक है बोरी से भरा हुआ ये यहाँ पर लाया गया है। फिर इन बोरियों को खोल कर ये देखो आटा पीसने वाली ये चक्की है, है ना। इस चक्की में ये ऊपर ऐसे आटा डाला जाता है, इसमें डाल के और फिर इसके अंदर से आटा ऐसे पिस के निकल जाता है और इस बोरी के नीचे फिर जब आटा पिस जाता है फिर से इन्हें इस वाली बोरी में पैक किया जाता है, ठीक है। इसमें पैक करने के बाद फिर क्या होता है, चलिए आगे देखते हैं। पहले ये क्या लिखा हुआ है इधर, look at the picture and answer. हमें क्या करना है, ये जो पिक्चर थी जो हमने ऊपर देखी थी कि इसमें क्या हो रहा है उसे देखना है और उसका आंसर करना है। फर्स्ट है what can you see in the picture. तो हमने फर्स्ट पिक्चर में क्या देखा था, हमने देखा था कि कैसे यहाँ पे गेहूं उगाए जा रहे हैं, कैसे उसे पैक किया जा रहा है, ट्रक में भरा जा रहा है। फिर देखो और इसमें ट्रक में भर के फिर सेकंड पिक्चर में देखते हैं। सेकंड है look at the picture second, what is the man doing with the wheat. तो वो क्या कर रहे हैं, वीट यानी कि गेहूं के साथ, ये देखिए इसमें डाल रहे हैं आटा पीसने वाली चक्की में, और इसका क्या कर रहे हैं, ये आटा बना रहे हैं और इसको इसमें बोरी में पैक कर रहे हैं। थर्ड देखते हैं, look at the picture four, who are they, what are they doing. अब देखते हैं पिक्चर फोर कौन सी है, ये रही। तो फिर क्या होता है उसके बाद ये आटा इसमें आ जाता है, ये है शॉप, तो जहाँ पे ये आटा वगैरह मिलता है ना, अनाज वगैरह ग्रेन्स जो भी मिलते हैं, उसे कहते हैं ग्रोसरी स्टोर, स्टोर, ठीक है। तो यहाँ पे ये आटा ऐसे आ जाता है जहाँ से हम खरीदते हैं शॉप से। उसके बाद पिक्चर नंबर फोर में क्या हो रहा है, ये है इसको आटे को मार रहे हैं और ये जो लेडी है ये क्या कर रही है, मेकिंग चपाती, ये क्या चपाती बना रही है। उसके बाद है फिफ्थ है, fourth, what is the girl doing in the last picture. कि इसमें लास्ट पिक्चर में गर्ल क्या कर रही है, देखिए ये खा रही है चपाती को जो मेकिंग की थी, बनाई थी।
नेक्स्ट है, फिफ्थ है, what do you have along with chapati. तो आपको ये बताना है कि जब आप चपाती यानी कि रोटी खाते हैं तो आप उसके संग क्या खाते हैं। जैसे आप सब्जी खाते हो, कौन सी सब्जी खाते हो, दाल खाते हो, तो आपको ये खुद लिखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, have you seen a field, what was growing there. Have you seen a field, क्या आपने कभी फील्ड यानी कि जहाँ पे ये गेहूं चावल ये उगाए जाते हैं, क्या आपने ऐसे फील्ड कहीं देखे हैं? What was growing there, वहाँ पे क्या उगाया जाता है, कौन सा अनाज वहाँ पे उगाया जाता है। स्पीक अबाउट it, उसके बारे में आपको बताना है। ठीक है, नेक्स्ट है, आप देखिए यहाँ पे आपका Chapter-7 स्टार्ट होता है। चैप्टर का नाम क्या है? The Big Laddoo. बिग यानी कि बड़ा, तो एक बड़ा सा लड्डू। चलिए इसे रीड करते हैं। If all the laddoos were one laddu, अगर सारे लड्डू को बना, मिलाकर एक बड़ा लड्डू बनाया जाए, oh what a big laddu it would be. तो अगर सारे लड्डू को मिलाकर एक, एक लड्डू बनाया जाएगा तो कितना बिग होगा, बिग यानी बड़ा, तो वो कितना बड़ा लड्डू बनेगा। If all the children were one children, अगर सारे बच्चों को मिलाकर एक बच्चा बनाया जाए, oh what a big child that would be, तो कितना बड़ा बच्चा बनेगा। अगर सारे बच्चों को मिला दिए और एक बच्चा बनाए तो वो बहुत बड़ा बच्चा बनेगा। If all the seas were one sea, अगर सारे समुंदर को मिलाकर एक बड़ा समुंदर बनाया जाए, what a big sea it would be, तो कितना बड़ा सी यानी कि समुंदर बनेगा। Then if the big child picked the big laddu, अगर, इफ माने अगर, ए, वो जो बड़ा बच्चा है, बिग चाइल्ड है, पिक्ड यानी पकड़ना, उस बड़े लड्डू को पकड़ता है और क्या करता है उसको, and threw into the big sea, threw यानी कि फेंकना, उस लड्डू को पकड़ के और एक बड़े से समुद्र में फेंकता है, तो क्या होता है, oh what a big splash, splash it would be. तो क्या होता है, देखो जैसे कि अगर समुद्र में इतना बड़ा लड्डू फेंकता है तो समुद्र के अंदर के जितने भी ये मछलियाँ होती हैं, ऑक्टोपस होता है, क्या होता है वो सब बाहर आ जाते हैं और एकदम से आवाज आती है छपाक की, जैसे कि ये दिखाया उसमें बच्चा फेंक रहा है इसमें। ठीक है, अब ये कुछ न्यू वर्ड्स दिए हुए हैं आपके यहाँ पे। सी माने होता है समुंदर, स्प्लीश स्प्लैश यानी कि वो छपाक की जो आवाज होती है वो। ठीक है, ये पिक्चर दिखाई हुई है इसमें किस तरीके से। देखिए अभी इसमें क्या लिखा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, have you seen a big laddu, क्या आपने कोई बड़ा सा लड्डू देखा है? How big was it, तो वो कितना बड़ा है। Did you eat it all by yourself, tell your friend about it. अगर आपने एक बड़ा सा लड्डू देखा है तो उसके बारे में अपने फ्रेंड को बताना है कि वो कितना बड़ा है और आपने उसे खाया भी है तो उसके बारे में बताना है कि वो कैसा था टेस्ट में।
क्वेश्चन नंबर सेकंड है have you eaten anything that is very big क्या आपने कभी कुछ ऐसी चीज खाई है जो बहुत बड़ी हो? What was it तो वो क्या थी, उस चीज का नाम बताना है। टॉक अबाउट it इसको क्लास में अपने दोस्तों को, अपने टीचर को बताना है कि आपने ऐसी कौन सी चीज खाई थी जो बहुत बड़ी थी, उसका नाम भी बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है what different kinds of laddoos have you eaten तो आपने इसमें बताना है काइंड होता है तरीके, आपने कितने डिफरेंट तरीके के लड्डू खाए हैं तो उसके बारे में बताना है। जैसे कि होते हैं ना, एक रेड होता है, एक येलो होता है, मोतीचूर के लड्डू होते हैं, बेसन के लड्डू होते हैं। तो आपको अपनी क्लास में बताना है कि आपने कितने टाइप्स के लड्डू को खाया है। क्वेश्चन नंबर फोर है name a few things that are around in shape can you eat all them write them in the correct column तो देखिए नीचे एक कॉलम दिया हुआ है, इसमें लिखना है that can be eaten और that can not be eaten तो हमें ऐसे राउंड शेप की चीजें लिखनी है, मतलब जो सर्कल हो, गोल हो, जिन्हें हम can be eaten जिन्हें हम खा सकते हैं, और इसमें लिखना है कैन not be eaten जिसे हम नहीं खा सकते। तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ लिखी है जिसे हम खा सकते हैं, इसमें तो आगे एक ऑरेंज, रसगुल्ले, टॉफ़ी जो राउंड शेप की होती हो, गोल होती हो, लड्डू, पंपकिन, कैबेज, गुआवा, गुआवा यानी अमरूद, कैबेज यानी कि पत्ता गोभी। तो कैसी होती है वो, राउंड शेप की होती है और उसे हम ईट कर सकते हैं, ईटेबल होती है, हम खा सकते हैं उसे। सेकंड है that can not be eaten इसमें ऐसी चीजें लिखनी है जो राउंड तो होती है पर जिसे हम नहीं खा सकते। तो फर्स्ट पे मैंने लिखा है फुटबॉल, सेकंड पे मार्बल्स यानी कंचे, कॉइन्स सिक्के, और मून, सन, बैंगल्स, ग्लोब, ये कैसी होती है, राउंड चीजें होती हैं, लेकिन हम इसे ईट नहीं कर सकते, खा नहीं सकते। ठीक है, जरूरी नहीं आपको सर्कल में ऐसी ही चीजें लिखनी है, अगर आपको इसके अलावा कोई और सी लिखनी है तो आप लिख सकते हो, सेम ऐसे नहीं लिखना है, जरूरी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है question number five the child threw the big laddu into the sea. तो जो बच्चा था वो क्या करता है, थ्रो यानी फेंकना, तो वो Big Laddoo को समुद्र में फेंकता है। What do you think happen to the laddu? तो आपको बताना है, तो अगर वो बच्चा बड़े से लड्डू को समुद्र में फेंकता है तो क्या होता होगा? तो हमने देखा अगर समुद्र में कोई बड़ी सी चीज़ फेंकी जाएगी, एकदम से पहले तो छपाक की आवाज़ आएगी, और उसके अंदर के जितनी भी चीज़ होएगी ना, जैसे समुद्र में जो भी मछलियाँ होंगी, ऑक्टोपस होगा, और भी जो अलग जानवर होंगे, वो क्या होंगे, एकदम से बाहर आ जाएंगे। आप इसको एक एक्टिविटी कर सकते हैं, आप एक टब में पानी ले सकते हैं, ठीक है, और उसमें एक फुटबॉल ले लेना आप, तो उसमें छपाक से फुटबॉल डाल के देखना और उसके अंदर अपने थोड़े से टॉयज डाल देना उस टब के अंदर, फिर देखना उन टॉयज के साथ क्या होता है, पानी के साथ क्या होता है। तो ये एक्टिविटी आप खुद करके देख सकते हैं, ठीक है। अब नीचे एक स्टोरी दी हुई है, चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। Jeetu and Meena are friends. तो ये है बच्चा जीतू और ये है लड़की का नाम है मीना। तो ये क्या है, ये दोनों दोस्त हैं। Meena can not see properly. तो मीना क्या है, मीना अच्छे से देख नहीं सकती है। It was her birthday. तो इसका क्या है, इसका बर्थडे है। Jeetu gifted her a box of mixed sweet. तो ये जो जीतू है मीना को एक बॉक्स देता है स्वीट्स का, जिसमें अलग अलग मिठाई होती है। She felt the sweets and excitedly picked up the big laddu. तो वो क्या करती है, मीना जैसे डब्बा खोलती है उसमें से एक लड्डू उठा लेती है। सेड I love laddoos. और लड्डू उठाने के बाद क्या कहती है, मुझे लड्डू बहुत पसंद है। जीतू वो सरप्राइज्ड, जो जीतू होता है वो हैरान हो जाता है। क्यों हैरान होता है वो? एंड आस्क्ड हर, हर किसके लिए यूज हुआ है, इसके मीना के लिए। वो उससे पूछता है how did you know it was a laddu, तुम्हें कैसे पता लगा कि ये लड्डू है, तुम्हें तो सही से दिखता नहीं है। Think and say what Meena answer. अब आप सोच के बताइए कि मीना ने क्या आंसर दिया होगा। तो मीना ने लड्डू को जब पकड़ा होगा, आप भी क्या कर सकते हैं, अपनी आंख पे पट्टी बांधिए और आप करके देखिए कि कोई कोई चीज़ रख लीजिए अपने पास, फिर उसको पहचानने की कोशिश कीजिए कि आप उसे सही से पहचान पाते हैं या नहीं। तो मीना ने लड्डू को कैसे पहचाना होगा, एक तो वो चिपचिपा सा होगा, थोड़ा सा दरदरा होगा, है ना, एक उसकी खुशबू कैसी आ रही होगी, और दूसरा उसको टेस्ट करके, तो उसे पता लग गया कि क्या है ये लड्डू। नेक्स्ट है laddoos are sweets commonly eaten in every house. Laddu क्या होता है, स्वीट्स यानी मीठा होता है। ईटन एवरी हाउस, हर घर में भी खाया जाता है। Write words that tell us about the laddoos. हमें कुछ ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जो लड्डू के बारे में बताते हों। तो क्या लिखा है, एक तो ये स्वीट होता है, मीठा होता है, राउंड शेप का होता है, इसकी शेप कैसी होती है, सर्कल में गोल होती है, येलो कलर का, जैगरी होता है, मीठा सा होता है, डेलिशियस होता है, क्रस्ड पीरल्स होती हैं, ड्राइड फ्रूट्स लगे होते हैं उस पर, और सॉफ्ट होता है बहुत ज़्यादा, फ्राइड बॉल्स होता है, एडिबल होता है, खाने लायक होता है। आप लड्डू के बारे में कोई और अगर आपको इसमें चीज़ें लिखनी है तो आप वो लिख सकते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ए है frame a few sentence using the given words. अब यहाँ पे आपको सिक्स ये वर्ड्स दिए हुए हैं, इससे आपको यहाँ पे सेंटेंस बनाने हैं। तो देखिए मैंने क्या बनाया, फर्स्ट वर्ड है प्ले, तो इसका बनाया I like to play cricket. आप इधर कुछ और लिख सकते हैं, I like to play volleyball, football, जो भी। नेक्स्ट है plum, I like to eat plum. ये जरूरी नहीं आपको यही सेंटेंस बनाने हैं इन वर्ड से, अगर आप कोई और से बनाना चाहते हैं तो आप कोई और से बना सकते हैं, लेकिन वर्ड ये यूज इस सेंटेंस में होना चाहिए। नेक्स्ट है third cloud, the sky is covered with clouds. Four, fourth है clock, the clock shows us time. Clock हमें क्या करती है, टाइम को दिखाती है। फिफ्थ है blue, the blue sky made me feel calm and happy. Calm होता है शांत और हैप्पी होता है खुश। तो ब्लू स्काई हमें क्या बनाता है, उसको देख के हमें क्या लगता है, हमें शांति मिलती है और खुशी मिलती है। सिक्स्थ है blanket, she wrapped the baby in the blanket. बच्चे को किस में रखा जाता है, रैप करके, मतलब उसको किससे लपेटा जाता है, ब्लैंकेट में, यानी कंबल में। क्वेश्चन नंबर बी है मैच द फॉलोइंग। अब इसमें क्या करना है, हमें इसे मैच करना है। तो देखिए कौन सा ये है कोक, एक तो है मेल का दिखा रखा है और एक है यहाँ पे फीमेल्स, ठीक है। जैसे कि मैन का होता है वुमेन, तो इसमें यहाँ पे कुछ एनिमल्स का दिखाया है। फर्स्ट है कॉक, कॉक किससे मैच होगा, ये होगा मुर्गी हैन से। सेकंड है लायन, लायन होगा लायनेस से। ये है शेर लायन और ये हो गया शेरनी। थर्ड है पिकॉक, पिकॉक होगा पीहन से। फोर्थ है मेयर, मेयर होगा हॉर्स से। बुल, फिफ्थ पे है बुल, ये होगा काउ से। एंड लास्ट सिक्स्थ है ड्रैक, ये होगा डक से मैच, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ए है look at this object shown here, collect and put them one by one into a tub of water, see which one will float. Float होता है तैरना, and which one will sink, sink होता है उसमें डूब जाना। Tick the object that float and cross the object that sink. अब इसमें क्या बोला है, इसमें हमें यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं, ये दिख रही हैं आपको साइड में। तो इसमें ये लिखना है जो फ्लोट यानी कि जो तैरती है उस पर तो हमें निशान लगाना है टिक का, और जो डूब जाती है, जो तैरती नहीं है, उस पर लगाना है निशान क्रॉस का। तो इसमें फर्स्ट है ए पीस ऑफ पेपर। तो आप ये एक्टिविटी खुद करके देख सकते हैं। टब में पानी लेना है तो एक पेपर है, पहले उसको पेपर को टब में पानी में रख के देखना है, अगर वो तैरता है तो इस पर टिक लगा देना, नहीं तैरता है तो क्रॉस लगा देना। तो फर्स्ट पे मैंने देखा तो इस पर टिक लगा है।
सेकंड है ए स्मॉल स्टोन, एक छोटा पत्थर डाल के देखना है, तो पत्थर नहीं तैरा, वो डूब गया, तो इसलिए क्रॉस लगाया यहाँ पे। एक ग्रीन लीफ, एक लीफ लेनी है, एक पत्ता लेना है, उसे रख के देखना है, तैरेगा तो टिक है। फोर्थ है एक पेंसिल, पेंसिल आप देखना अपने डाल के, अगर वो तैरती है तो राइट लगा देना, नहीं तैरती तो क्रॉस। देन है इरेजर यानी रबड़, इसको डाल के देखना क्या होता है। एंड ए फेदर, फेदर को देखना, ये जो पंख होता है ना, जैसे कबूतर का टूट जाता है, तो आपको अगर मिल जाए कहीं से तो वो डाल के देखना, उसका जो फर है देखते कैसा है, तो ये क्या हुआ, ये भी फ्लोट यानी तैरता है। नेक्स्ट है स्पून यानी चम्मच, उसको डाल के देखो क्या होता है, अगर तैरता है तो राइट लगा देना और डूब जाता है तो क्रॉस। नेक्स्ट देखते हैं, did you know that not only sweets but a few other dishes are also prepared specially during festival. क्या होता है, कुछ कुछ जो हम ज़रूर जो त्यौहार आते हैं उस पर हम स्वीट्स यानी कि मिठाइयाँ तो ज़रूर बनाते ही हैं, कुछ डिशेस भी बनाते हैं स्पेशली फेस्टिवल्स पे, त्यौहार पे। तो उसके बारे में एक स्टोरी दी हुई है, चलिए इसे रीड करते हैं। Have you heard of khichdi, क्या आपने खिचड़ी के बारे में सुना है? It is a popular dish, ये क्या है, एक बहुत पॉपुलर डिश है। Khichdi is usually cooked with rice and lentils. Rice होते हैं चावल, लेंटाइल्स होती है मसूर, एक मसूर की दाल होती है रेड वाली। टुगेदर, टुगेदर यानी एक साथ, तो राइस और दाल को मिलाकर एक साथ क्या बनाई जाती है, खिचड़ी। It is prepare during festivals and also eaten as a meal. ये क्या कब बनाई जाती है, ये फेस्टिवल यानी त्यौहार पे बनाई जाती है, और इटन एज ए मील कभी कभी अपने खुद के खाने के लिए भी ऐसे बना ली जाती है। Festivals keep us connected with nature and culture. तो जो फेस्टिवल होते हैं, त्यौहार होते हैं, हमें कनेक्ट करते हैं, जोड़ते हैं किससे, हमारे नेचर से और हमारे कल्चर से। जैसे जो शुरू से हमारे चले आ रहे हैं सांस्कृतिक त्यौहार जो होते हैं, जो हमारे दादा दादी, उनके दादा दादी, मम्मी पापा ये सब मनाते हैं, वो क्या करते हैं, हम भी उनसे सीख के मनाते हैं। Every year we celebrate many festivals in our country. Every year यानी हर साल, वी सेलिब्रेट हम मनाते हैं बहुत सारे त्यौहार अपनी कंट्री में। Festivals help us stay together. Festival क्या करते हैं, फेस्टिवल हमें एक साथ रह, जब फेस्टिवल हम मनाते हैं तो हम एक साथ इकट्ठे होते हैं, तो क्या करते हैं, हमें मौका देते हैं एक साथ इकट्ठे होने का। They bring happiness, joy and smiles. तो क्या करते हैं, त्यौहार पे हम क्या होते हैं, हमें खुशी मिलती है, हमें अच्छा लगता है, सबके फेस पे स्माइल आती है, है ना, जब कोई भी त्यौहार होता है तो।
Khichdi is a traditional dish prepared specially during the Sankranti festival. तो जो एक फेस्टिवल आता है मकर संक्रांति, ठीक है, तो उस पर क्या बनती है, स्पेशल खिचड़ी बनाई जाती है। Different parts of India prepare khichdi with different variation like adding vegetables और यूजिंग डिफरेंट लेंटाइल्स। तो क्या है, different parts of India, India के अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके की खिचड़ी बनाई जाती है, उसमें वेरिएशन मिलता है, अलग अलग प्रकार मिलता है। जैसे कई कई खिचड़ी में वेजिटेबल सब्जियां ऐड की जाती हैं, अलग अलग दालें यूज़ की जाती हैं, ज़रूरी नहीं है रेड वाली हो, अलग अलग दालें जैसे वो काली वाली होती है। तो आप देख सकते हैं, अपनी मम्मी पापा से पूछ सकते हैं कि खिचड़ी और कौन कौन सी दाल की बनाई जाती है। Did you know that this festival is also known as the harvest festival? क्या आपको पता है इसको एक हार्वेस्ट फेस्टिवल के रूप में भी जाना जाता है? It is celebrate to thank the sun god for a good harvest. जो ये फेस्टिवल है मकर संक्रांति का, ये हार्वेस्ट फेस्टिवल है और इसे मनाया जाता है थैंक यू कहने के लिए सन गॉड को, सूर्य भगवान को थैंक यू कहने के लिए ये बनाया जाता है, ताकि जो हमारी फसल है वो अच्छे से उग सके। It is known by different name like Sankranti, Pongal, Lohri, Bihu, Maghi, Sakrant, Makar Sankranti, सक, Sakrat and Magha Saji across the country. देखिए इसमें कितने सारे नाम दिए हुए हैं यहाँ पे। तो ये जो मकर संक्रांति का इन इन नामों से जाना जाता है, कहीं पे पोंगल के नाम से, लोहरी के नाम से, मकर संक्रांति के नाम से, बिहू के नाम से, जैसे बिहार में बिहू के नाम से जाना जाता है। तो अलग अलग स्टेट में इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है। Flying kites during the festival is also very popular. तो मकर संक्रांति के दिन फ्लाइंग काइट्स, पतंग भी जरूर उड़ाई जाती है, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिखा रखा है पिक्चर सी। अच्छा, khichdi is known by different names across the country. तो खिचड़ी को भी बहुत नामों से जाना जाता है अपनी कंट्री में। तो इन्हें किन किन नामों से जाना जाता है? देखो, गुजराती खिचड़ी गुजरात में, तो गुजरात एक स्टेट का नाम है, वहाँ पे खिचड़ी को किस नाम से जाना जाता है? खिचड़ी के। तमिलनाडु में पोंगल के नाम से, बिहार में बिहारी खिचड़ी, राजस्थान में बाजरा खिचड़ी, वेस्ट बंगाल में कचौरी एंड कर्नाटका में बीसी बेले भात एंड कश्मीर में मूंग खेचरी, इसके नाम से खेचिर के नाम से जाना जाता है।
ए है which is your favourite festival, आपको बताना है कि आपका फेवरेट फेस्टिवल कौन सा है। Write the names of some sweets and dishes prepare on that day. तो आपको ये बताना है कि आपका फेवरेट फेस्टिवल, आपका जो मनपसंद त्यौहार कौन सा है, उस पर आप कौन कौन सी स्वीट्स खाते हैं, कौन कौन सी डिशेस प्रिपेयर की जाती हैं, कौन कौन सी डिशेस आपके घर में बनती हैं, तो ये यहाँ पे लिखना है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है my favourite festival is Diwali, कि मेरा मनपसंद जो त्यौहार है वो है दिवाली, जिसे फेस्टिवल्स ऑफ लाइट भी कहा जाता है। Sweets prepare that day include laddoos, उस दिन लड्डू बनते हैं, गुलाब जामुन, काजू कतली, आप और भी कुछ लिख सकते हैं। Dishes made on that day include chole bhature, समोसे। यहाँ मैंने दो चीज़ें लिखी हैं, आप चाहें कुछ और लिख सकते हैं। तो मैंने दिवाली फेस्टिवल को लिया है, आप होली, आपको जो फेस्टिवल अच्छा लगता है आप उसका नाम लिखेंगे। क्या क्या डिश प्रिपेयर की जाती है, कौन कौन सी स्वीट्स मिठाइयाँ उस दिन खाई जाती हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, आपका चैप्टर ये कंप्लीट हो चुका है। आप इसको एक बार रीड करेंगे और अगर आपकी कोई इंक्वायरी है तो आप कमेंट में कुछ भी पूछ सकते हैं। ठीक है, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।